अक्सर जब हम afsb देने जाते हैं, खासकर जब air force के afsb देने जाते हैं, तो वहाँ पे होता क्या है, हमारे सामने एक बड़ा ऑप्शन होता है कि क्या जिस सर्विस के लिए हम आ रहे हैं, जो हमारा जॉब है, जो हम करने जा रहे हैं लाइफ में, जो हमारा पैशन है, क्या उसके बारे में हमें पता है। तो ऐसे केस में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद आती है क्या कि अगर air force में आना है तो क्या फाइटर जेट्स के बारे में पता है, क्योंकि आजकल के जो युवा आते हैं air force के लिए आते हैं, उनके अंदर क्या ये मन होता है कि हम बनेंगे पायलट बनेंगे। तो ऐसा ही मेरा भी मन था पायलट बनने का, ठीक है। तो एक टेस्ट होता है सीपीएसएस, आपने वो आपने मैंने किया है, वो आप वो देखेंगे देखेंगे कैसे होता है, क्या चीज़ चलती हैं। तो यहाँ आज हम डिस्कस करने वाले क्या टॉप फाइटर जेट्स के बारे में, क्योंकि जो मशीन आप उड़ाने जा रहे हैं, जिस मशीन को आप चलाने जा रहे हैं, क्या उसके बारे में आपको पता है। तो पूरा प्रयास किया कि ये एक वीडियो में मैं पूरी जानकारी जो आपको है, जो इंपॉर्टेंट जानकारी है वो मैं आपको दे पाऊँ। और ये जो क्या है, मैंने टॉप फाइटर जेट्स रखा है। इसके बाद हम अगली वीडियो में करेंगे क्या, जो ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट्स हैं, कैसे कैसे आपका ट्रेनिंग होता है, कैसे कैसे चीज़ होती हैं, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे हम। आज हम बात करने वाले हैं कि top fighter jets in India के बारे में। तो आप कुछ ऐसे प्लेन देख रहे होंगे, आपका भी सपना होगा कि आपका जो ग्रुप है ऐसे साथ में उड़ रहा हो। तो ये क्या बहुत धुंधली तस्वीर है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अपने इंडिया की तस्वीर लेकर के। आप ये देख सकते हैं कि ये जो जो आपका उड़ रहा है मशीन, ये कौन सी मशीन है, ये क्या है, राफेल है, ठीक है। ये क्या है, एक मिलिट्री मशीन है और ये उड़ता हुआ क्या बहुत ही बेहतरीन सा लगता है। देख रहे हैं आपकी ये क्या है, इसकी पूरी मैनुअलिटी आप मैंने पूरा दिखाने का प्रयास किया कि ये उड़ता कैसे। आप देखते हो ना कि ये कहाँ उड़ रहा है, ये कहीं कुछ ऐसे तबाही डिस्ट्रॉय कुछ कर रहा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं कि इसके स्पेसिफिक बात करते हैं कि इसका स्पेसिफिकेशन क्या है। तो इसके स्पेसिफिकेशन में पहले क्या आता है, इसकी डायमेंशन। तो भाई डायमेंशन क्या है इसका, अगर डायमेंशन देखा तो विंग का स्पैन, यानी विंग जो होती है इसकी कितनी चौड़ी होती है, तो विंग होती है इसकी क्या 10.9 जो लेंथ की, मतलब जो आप यहाँ पे देख रहे होंगे ना, जो यहाँ पे आप विंग देख रहे हैं इसकी जो विंग होती है लगभग कितनी होती है 10.90 मीटर्स की। जो लेंथ होती है क्या 15.30 और हाइट जो होती है वो क्या होती है 5.3, की जो पूरी हाइट होगी ना पूरे उसकी, वो क्या होती है लगभग साढ़े पाँच मीटर तक होती है, मतलब 5.3 मीटर से लगभग साढ़े पाँच मीटर मान सकते हैं। उसके बाद क्या आता है, वेट आता है। तो ओवरऑल अगर ये एम्प्टी है, खाली है, तो क्या होता है 22,000 क्या होता है एलबीएस होता है, ठीक है। फिर अगर मैक्स टेक ऑफ वेट देखा है तो क्या है 54,000, मतलब 32,000 एलबीएस तक का वेट आप उठा सकता है साथ में। फ्यूल जो है वो कितना है 4.7 टन, 4.7, ये क्या 10 टन है, ये क्या 24.5 टन है, 4.7 टन। अब आपको पता है टन में कितना होता है, कितना किलोग्राम होता है, वो चाहे आपको पता होना चाहिए। एक टन में होता है 10 कुंटल होता है, फिर एक कुंटल में 100 किलो होता है, तो वही आपका वेट लगा सकते हैं उससे। फ्यूल दिया है इंटरनल एक्सटर्नल फ्यूल, ये क्या होता है 6.7 टन होता है, और एक्सटर्नल लोड जो होता है वो 9.5 टन तक हो सकता है। यहाँ से आप डिडक्ट करके देख सकते हैं इसको, ठीक है। फिर बात आती है क्या इसके परफॉर्मेंस की। तो परफॉर्मेंस में क्या है, मैक्स थ्रस्ट उसका क्या है two into seven point five ton है। मैक्स लोड फैक्टर्स क्या है ये दिए हैं आपको। स्पीड यह है 1.8 मैक दी हुई है, एट वन पॉइंट, देखो वन मैक का मतलब होता है लगभग 1200 किलोमीटर। अगर एग्जैक्ट देखा जाए तो ये क्या होता है ग्यारह सौ बानवे किलोमीटर पर आवर होता है, लगभग छह सौ बासठ मीटर पर सेकंड। कितना छह सौ बासठ, six hundred sixty two metres per second लगभग, है ना। और अगर किलोमीटर पर आवर में देखा जाए तो ये जो किलोमीटर पर आवर में होता है ये होता है लगभग ग्यारह सौ बानवे। तो हम अप्रॉक्स कहते हैं क्या है कि लगभग बारह सौ, बारह सौ के आसपास किलोमीटर पर आवर ये स्पीड होती है। आप सोचो कि एक सेकंड में छह सौ बासठ मीटर तक ये जा सकता है। और ये बनाया कहाँ गया है? डसॉल्ट ने बनाया इसको। कौन? डसाल्ट कंपनी की, कहाँ की? फ्रांस की। डसाल्ट कंपनी कहाँ की है? फ्रांस की है, फ्रेंच कंपनी है ये। और फ्रांस से हमारे यहाँ एक और फाइटर जेट आता है। मैंने बताया था आपको क्या कि इजराइल 1967 के पहले की बात है, इजराइल जो है वो एक जहाज, आप बताएंगे कौन, क्या नाम है उसका, कि एक जहाज मंगाता था कहां से? इजराइल से। लेकिन हुआ क्या एक्चुअली में, समस्या ये आई कि उसी समय 1967 में आपको पता होगा इजराइल का वॉर हुआ था किससे? फिलिस्तीन और जो आल आसपास की जो इस्लामिक नेबरिंग कंट्रीज हैं। अब उसमें क्या हुआ कि आपको पता होगा कि छः दिन, मतलब एक दिन के अंदर ही, मतलब फर्स्ट डे में ही छः घंटे सात घंटे के अंदर ही इसराइल ने क्या किया, अपने छह पड़ोसी देशों, जो उसकी छह पड़ोसी देशों को घेर के घेर के मारने आते, अरब कंट्रीज मारने आ रही थी उसको, उसने क्या किया एक दिन के अंदर पूरी पूरी की पूरी इनको एयरक्राफ्ट सब डिस्ट्रॉय कर दिया उनके, जो भी उनके जो भी उनके क्या थे, जो भी शिप्स थे या फिर जो उनके वहाँ पे जो जो भी उनका रनवे वगैरह था, सब उसने डिस्ट्रॉय कर दिया। अब ऐसे केस में क्या हुआ, अरबियंस का फो, फोकस आया, तो अरबियंस ने क्या किया, भाई अरबियंस भी खिलाफ थे और यूरोप था, यूरोप भाई बनता है क्या कि हम तो शांति के दूत हैं। तो फ्रांस ने क्या किया, उसके ऊपर सैंक्शंस लगा दिए, कहा कि अब जो हम एयरक्राफ्ट आपको दिए थे उसका नाम था मिराज, तो मिराज एयरक्राफ्ट देने से क्या किया, मना कर दिया। जब मिराज एयरक्राफ्ट देने से मना कर दिया तो इसराइल ने कहा कि अच्छा अब ऐसी बात है, अगर नहीं दोगे हमको तो अब हम क्या करेंगे। अब इसराइल ने क्या किया, अपने जासूसों की मदद से, आपने पता होगा कि नाम क्या है, मोसाद, तो मोसाद ने क्या किया, अपने जासूसों की मदद से मिराज के ब्लूप्रिंट मंगाए और उस ब्लूप्रिंट से उन्होंने आई ए आई निसार और आई ए आई केफिर केफर नाम के दो एयरक्राफ्ट बनाए। और वो जो एयरक्राफ्ट था पहले ही बार में क्या हो गया, वो सफल हो गया, उनका जो चमक गया वो। उसके बाद उन्होंने क्या किया, मास प्रोडक्शन स्टार्ट किया इसका। और आज आपको पता होगा कि जो आई ए आई निसार और आई केफिर है वो इक्वाडोर, अर्जेंटीना और श्रीलंका जैसे देशों में क्या होता है, एक्सपोर्ट होता है। और हमारा देश जो है इंडिया, अब वहां से ड्रोन्स वगैरह भी लेता है। तो हम बात करें, पहले इसकी बात कर रहे हैं, तो ये वहां पे डसाल्ट नाम आया तो मैंने आपको फ्रांस के बारे में बता दिया। अब बात करते हैं इसके बाद, इसके बाद मैं बात करूंगा किसके बारे में। अगला जो पॉइंट आपका आता है, अगला पॉइंट क्या है, ये आपका देखो डसाल्ट एयरक्राफ्ट है। अच्छा, ये कौन सा एयरक्राफ्ट है? ये डसाल्ट नहीं है, वो सॉरी रफेल नहीं है, ये रफेल तो उसके पहले था। ये क्या है? ये हमारा है तेजस। कौन सा? Tejas, H A L Tejas, H A L Tejas. ये आप इसकी फोटो देख सकते हैं, कितना कितना खूबसूरत फोटो है ये। और ये आप यहाँ पे फ्यूचर में आप यहाँ बैठे होंगे और ऐसे उड़ा रहे होंगे इसको, कितनी ऊंचाई पे होगी आप अनुमान लगा सकते हैं किस कितनी ऊंचाई पे होगा ये, बादलों को चीरते हुए ऐसे उड़ रहे होंगे। इसके बाद आता है इसका, इसका देखो आप देख सकते हो कि भाई R seven three close combat mission का ये एयरक्राफ्ट मैंने एयरफोर्स साइड से उठाया है, एयरफोर्स साइड में इन्होंने दिया था उसका, तो ये थोड़ा सा जी I F आया था। अब इसके बाद आप देख सकते हो क्या यहाँ पे कि यहाँ पे जो बैठ के उड़ रहा है, ठीक है, यहाँ पे उड़ाया जा रहा है इसको, आप बैठे होंगे यहाँ पे। अब देखते हैं इसका स्पेसिफिकेशन। एच एल तेज जो है वो डिजाइन किया गया था किसके द्वारा? एच एल के द्वारा, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, एच ए एल, इसीलिए कहा जाता है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। अभी आप मुझे बताएंगे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने अभी एक हेलीकॉप्टर बनाया है जल्दी ही, आप बताओ उसका कमेंट बॉक्स में नाम क्या है उसका। अब ये क्या हो गया, जो एच एल तेजस है इस सिंगल इंजन, ये भी क्या है, सिंगल इंजन है। अच्छा, मैंने एक वीडियो बनाई थी मिग ट्वेंटी वन के ऊपर, आपने क्या देखी थी क्या कि सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट होने के क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं। देखो सब, बाकी सब कुछ चीज़ें ठीक हैं, लेकिन सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट में क्या होता है कि डबल इंजन में क्या होता है फायदा कि जैसे आप कॉम्बैट, हैवी कॉम्बैट होता है तो ऐसे केस में क्या गोलियां वगैरह चलती हैं, तो ऐसे केस में अगर एक इंजन फेल भी हो जाता है तो दूसरा इंजन सपोर्ट देने के लिए होता है। लेकिन सिंगल इंजन में दिक्कत ये होती है कि अगर एक बंद हो गया तो दूसरा वाला नहीं होगा आपको बचाने के लिए, उस केस में आपको इजेक्ट ही करना पड़ेगा, वो दो या दूसरा ऑप्शन नहीं जाता है। तो ये थोड़ी सी कमियां होती हैं, मेरे हिसाब से एक कमी है, आप उसको अच्छा भी कह सकते हो बुरा भी कह सकते हो, ठीक है ना। अब देखो कुछ लोग यहाँ पे कमेंट करेंगे कि अरे कौन बताने होने वाले बताने वाले होते हो। देखो यहाँ पे बात ये नहीं है कि अच्छा क्या है बुरा क्या है, मैं बात कर रहा हूँ कि अच्छा बुरे की बात कर रहा हूँ। अब वो किसने बनाया हो ये कमी है, मुझे लगता है कि मेरी कमी है, आपको लगता है अच्छी बात है या फिर कमियाँ हैं, क्योंकि देखो मैं तो नहीं बना रहा मशीन को ना, जो मेरा काम है वो मैं अपना काम कर रहा हूँ। तो ऐसे केस में मुझे लगता है कि ये अगर डबल इंजन होता और तो ज़्यादा अच्छा होता। अभी क्या मल्टी रोल लाइट एयरक्राफ्ट है, light combat aircraft. Light combat का मतलब होता है कि ये बहुत हल्का होता है, मतलब आ, हल्का होने की वजह से ये ज़्यादा देर तक ज़्यादा देर तक हवा में रुक सकता है, कम ईंधन का उपयोग करके भी ऊपर रह सकता है, इसीलिए क्या ये इसकी बेस्ट क्वालिटी है। लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट होने का मतलब यही है, और बहुत ऊंचाई तक जा भी सकता है, बहुत कम मतलब ईंधन बहुत कम खर्च होगा इसके। अब जैसे अगर मैं बात कर लूँ कि जो जो यूके you sorry US के हैं, या 35 हो गया, 22 हो गया, तो ये बहुत ज़्यादा इंजन लेते हैं, खाते हैं। लेकिन ये क्या इंजन, अब पता ना कि हमारे इंडियन का किफ़ायती लोग हैं तो किफ़ायती काम करते हैं। अब ये क्या, it is lighted lightest lightest देखो यहाँ पे लाइटेस्ट है and smallest multi role supersonic fighter aircraft है, मल्टी सुपरसोनिक है, ठीक है। It is design to carry a range of air to air, air surface and precision guided and stand off weaponry. Tejas has a single engine, तो यहां बता दिया मैंने सिंगल इंजन है, और इसका compound delta wing, delta wing मतलब होता है कि ऐसे विंग होता है, ऐसे इस विंग को बोलते हैं क्या है, डेल्टा विंग बोलते हैं। जैसे आप देखोगे इस पूछे पिछले वाले में कि देखो यहाँ पे क्या है, आ, इसका जो विंग है देखो यहाँ से विंग क्या है, ऐसे है ना, तो इसे कहते हैं क्या, डेल्टा विंग। डेल्टा विंग ऐसे होता है, ऐसे करके ऐसे होता है। अब यहाँ पे ऐसे एयरक्राफ्ट हो जाएगा आपका। अब मेरी आर्ट खराब है तो आप उसका मजाक मत दीजिएगा। ये क्या ऐसे डेल्टा विंग होती है, डेल्टा विंग बोलते हैं इसको। तो इसमें क्या डेल्टा विंग है और क्या है, and has a tailless design. तो टेल मतलब क्या होता है, पीछे ना ऐसे किसी किसी आप एयरक्राफ्ट में देखोगे पीछे टेल छुड़ी होती है, ऐसे पीछे टेल होती है, लेकिन यहाँ पे क्या टेल नहीं, देखो यहाँ पे क्या खत्म हो गया इंजन, यहाँ पे इंजन है, यहाँ पे टेल इसके पीछे नहीं है। कहीं कहीं देखोगे आप किसी किसी में ऐसा होता है। The idea behind the LCA light combat aircraft, LCA मतलब लाइट कॉम्बैट एयर। एक चीज ध्यान रखना, जब भी आप कभी भी जा रहे हो एयरफोर्स के तो आपको ये सब चीज़ें ना छोटी छोटी चीज़ें पता होनी चाहिए, जैसे C R I C B M क्या है, ठीक है, M T M P R B क्या है, सब चीज़ें पता होनी चाहिए आपको। Programme was to expand and develop India's indigenous aerospace capabilities. तो देखो इंडिजिनस क्यों बनाया था कि भाई इस पे भी हम बात कर सकते हैं कि इंडिजिनस किसी एयरक्राफ्ट को क्यों बनाया था, कोई देश क्यों बनाता है, इसलिए बनाता है। हर कंप हर देखो जैसे देश, अभी अगर मैं बात करूं वर्ल्ड्स बेस्ट एयरक्राफ्ट, ठीक है, तो यहाँ पे अभी जियोंगडू है चाइना का भी है और एफ ट्वेंटी टू रैप्टर है, तो वो सब टेक्नोलॉजी आप दूसरे से नहीं देते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास बेस्ट होगा, इनकेस आपने उन पर झगड़ा कर दिया, मार कर दिया, तो उनके पास बेस्ट होगा तभी तो आपको डरा पाएंगे, है ना। तो ये सब चीज़ें हैं। अब क्या आता है Sukhoi S U thirty M K I boss, है ना। ये एयरक्राफ्ट मुझे पर्सनली बहुत ही खूबसूरत लगता है, रसिया द्वारा बनाया गया, ये रसिया देता है इसको इंडिया को, और ये भाई साहब बहुत ही खूबसूरत एयरक्राफ्ट लगता है। देखो इसका विंग देखो, यहाँ पे क्या एक आगे ऐसे नोजल निकली हुई, यहाँ पे देखो ये कैसे किस काम, किस काम आता है, ये आता है ईंधन भरने का काम। जब आप ऊपर उड़ रहे हो तो ऐसे ईंधन कम है तो ऊपर क्या होते हैं ऐसे फ्यूलिंग स्टेशन बनाते हैं, ठीक है, रिफ्यूलिंग स्टेशन। तो फिलिंग स्टेशन पे क्या होता है, रुक करके यहाँ से ये ईंधन को यहाँ भर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो उसको, ये क्या हमारा सुखोई थर्टी आई है। अब ये जो फोटो आपके आंख में बसी होनी चाहिए कि आप जब जाते हो वहां पे तो आपकी आंखों में बसा होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि अब तुम इसे में चूज कर लो तुमको क्या उड़ाना है, है ना। मैं आपके लेके आया हूँ ऑप्शंस, इसमें आप देकर उड़ा सकते हो कि भाई आपको क्या उड़ाना है। देखो ये थोड़ा सा देखो यहाँ पे जैसे मैंने कहा ना उस लास्ट वाले में वहां पे एलसीए में क्या था, टेललेस था, लेकिन यहाँ पे क्या थोड़ा सा देखो इसके पीछे, इसके पीछे भी ऐसे एक्सपेंशन हैं, है ना। देखो दो इंजन, एक इंजन ये, एक इंजन ये, दो दो इंजन है। अब देखो ये डेल्टा विंग नहीं है, इसके विंग कैसे हैं, इसके विंग कुछ ऐसे हैं, इसके विंग कुछ ऐसे हैं देखो, लेकिन वहां पे क्या था, ऐसे था विंग, ऐसे ऐसे करके ऐसे था, लेकिन यहाँ पे क्या अलग था, देखो यहाँ विंग ऐसे हैं, ये ऐसे आ गया है, ऐसे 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 आ गया है, फिर ये ऐसे गया है, ठीक है ना। तो ये क्या है, ये चीज आप देख सकते हो क्या जो डिफरेंस है इसमें।
अब मैं बात करता हूँ उसके लेंथ की। तो लेंथ है जो है, आप ये देख सकते हो कि ये कुछ कोई बवाला कर रहे हैं, ये लोग मचा रहे हैं। लेंथ क्या है, 21.3935 मीटर से लेंथ हो गई। विंग स्पैन कितना है, 14.7 मीटर है। हाइट है 6.36, empty weight, max weight, take off weight. अब मैक्सिमम स्पीड की बात करते हैं, क्या है, लगभग 2 मैक्स है, मतलब लगभग 2400 किलोमीटर पर आवर, 24 kmph, मतलब ये भाई साहब बहुत ज़्यादा स्पीड होती है, 2400 किलोमीटर पर आवर। 2 मैक की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्या कि जो fastest aircraft in the world, fastest aircraft in the world, अब इसके बारे में मैंने आपको बता दिया है, आप शॉर्ट्स में जाकर के देख सकते हो, ठीक है। शॉर्ट्स में आपको मिल जाएगा बेस्ट और फास्टेस्ट दोनों, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या दो क्रू बैठ सकते हैं, दो लोग बैठते हैं इसमें। आप देखोगे ना इसमें, अगर आपको फोटो दिखाऊं तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना ध्यान से देखो तो यहाँ पे एक आदमी यहाँ बैठा हुआ है, एक आदमी यहाँ बैठा हुआ, दो आदमी बैठते हैं इसमें। और जितने भी ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट हैं ना, ट्रेनिंग में भी दो ही बैठते हैं। ये क्या है, मिखोयान मिग 29। अभी हमने मिग 29 के, देखो एक क्या है, एक था हमारा मिग 29 के था, तो के के बारे में हमने क्या देखा, वो क्रैश हो गया था गोवा में, कोस्टल क्या था। अब 29 के जो होता है ये क्या नेवल शिप होता है, नेवल कह सकते हो, नेवल होता है, नेवी का होता है। तो आ, नेवी का ये क्या फाइटर जेट होता है। तो ऐसे केस में ये कैरियर एयरक्राफ्ट होते हैं, जहां पे जैसे आपने अभी आया क्या आईएनएस विक्रांत आया है, जो इंडिजिनस क्या कैरियर एयरक्राफ्ट है, तो वहां पे ये क्या होता है, लैंड वर्क कराते हैं। तो ये 29 क्या है, एयरफोर्स का है, आईएएफ का है ये मिग 29। और ये सिंबल जो होता है, देखो रेड है, रेड फिर है, फिर क्या है व्हाइट है, फिर क्या है ग्रीन है। तो ये जो होता है सिंबल है, ये इंडिया का एयरक्राफ्ट है, आप इसको पहचान लो, ठीक है, अच्छे से। ये क्या है, ये <clears throat> धरती पे, मतलब ये रनवे पे है, और यहाँ पे जैसे यहाँ भी टेल है इसकी, आगे भी है, और यहाँ से इसका भी विंग क्या फैला हुआ है। अब देखो इसमें भी क्या पीछे ऐसे विंग जगह है, पीछे भी इसके भी जगह है, लेकिन वहां का था उसमें ऐसा कुछ नहीं था तेजस में। अब यहाँ की अगर मैक्सिमम स्पीड देखी जाए तो मैक्सिमम स्पीड जो है वो क्या है, 2450 किलोमीटर पर आवर, यानी कि लगभग 1520 माइल्स पर आवर, और 1320 knot at high altitude. Maximum speed कितनी है, 2.3 मैक। <coughs> रेंज कितनी है, 1430 किलोमीटर, और विद मैक्सिमम इंटरनल फ्यूल दो सौ इक्यानवे ये टन होगा ये, सॉरी। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, फेरी रेंज जो है इसकी इक्कीस सौ किलोमीटर। फेरी मतलब क्या होता है, जाना और ऐसे आना, फेरी रेंज होती है 1300 माइल्स। सर्विस सीलिंग जो है इसकी क्या 1800 मीटर ऊपर जाने की स्पीड। रेट ऑफ क्लाइंबिंग क्या 330 मीटर पर सेकंड, मतलब ध्वनि की रफ्तार से ये ऊपर चढ़ सकता है, इतनी तेज से इसकी रफ्तार है, इतनी ऊपर से चढ़ सकता है। अभी आप देख रहे हैं ना ये फोटो, ये फोटो देख रहे हैं कहाँ पे उड़ रहा है, ऐसे जहाज जैसे देखो यहाँ पे ना, जब ये गया निकला यहाँ से तो यहाँ पे धुआं उड़ गया पूरा इसका। तो ये क्या है पूरा आपके, ये क्या है, आप लास्ट में आता है क्या मिराज, मिराज क्या है 2000, मिराज टू में बात करें हम तो ये क्या है हमारा मिराज 2000 है, आप इसको देख सकते हो, इंडिया का फ्लैग यहाँ पे लगा हुआ है।
अब इसके बाद अगर बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में, ठीक है। तो ये क्या है मिराज। अब मिराज क्या है, अब मिराज के बारे में आप मुझे बताएंगे कि मिराज की मैक्सिमम स्पीड, क्योंकि भाई आपको भी तो कुछ काम करना है, तो मिराज की जो मैक्सिमम स्पीड है, maximum speed of Mirage, maximum speed of Mirage आपको बतानी है, ठीक है। तो मिलेंगे ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड जय हिंद।